आप सभी का हमारे चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम chole bhature बनाने वाले हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। So let's get started. पहले हम देखेंगे क्या क्या चीज़ें हमें चाहिए। स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, दो चम्मच छोले मसाला। हमने एवरेस्ट का यूज़ किया है, आप कोई और भी यूज़ कर सकते हैं। अदरक लहसुन की पेस्ट, हरी मिर्च, दो से तीन हरी मिर्च, ये सारे स्पाइसेस हो गए। ये छोले हमने रात भर पानी में रखे थे। हमने तीन कप लिए हैं। दो कटे हुए छोटे प्याज, फिर एक टमाटर, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक कटोरी तेल। ये प्याज और धनिया की पेस्ट बनाई है। सबसे पहले तो कढ़ाई में तेल लीजिए और उसे गर्म होने दीजिए। फिर उसमें प्याज डालिए। इसके बाद अदरक लहसुन की पेस्ट और कांदा धनिया की पेस्ट डालिए। फिर हरी मिर्च और कटे हुए टमाटर डालिए। इसके बाद एक एक करके सब स्पाइसेस डालिए। लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, ये सब अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसके बाद वो छोले डालिए, छोले इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। स्वाद अनुसार नमक डाला है और इसे धीमी आंच पर ही पकाना है। अब हमने छोले मसाला डाला है इसमें। इसे दो मिनट ढक कर रखिए।
हमने इसमें वो पानी भी डाला है जिसमें हमने छोले भिगोए थे। देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है। अब हम इसके ऊपर धनिया डालेंगे। इसे और दो से तीन मिनट तक धीमी आंच पर पकने दीजिए। तब तक हम bhature बनाएंगे। हमने गेहूं और मैदा दोनों के आटे का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो सिर्फ मैदा यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसको बनाएंगे सर्कुलर शेप में और गरम तेल में डालिए। तेल एकदम गरम होना चाहिए। bhature तो बड़े बड़े ही अच्छे लगते हैं। वाह वाह, ये देखिए दोनों तरफ से ये ब्राउन हो जाए तो इन्हें निकाल लीजिए और सैलेड भी सर्व कीजिए। और ये तो बहुत बढ़िया दिख रहे हैं। ये देखिए अपने छोले, गर्मा गर्म chole bhature. आप एक बार हमारे चैनल पर ज़रूर विजिट कीजिए और हम ऐसी ही नई नई रेसिपीज़ लाते रहेंगे। प्लीज़ कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा ये वीडियो और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.